दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल शत्मा और्लाइन स्टैडी पॉइंट में दोस्तो जैसे कि आपको पता है कि हमने परसो यहाँ पे एक वीडियो अप्लोड की थी जिसके रिगार्डिंग वीडियो प्लोड की थी दोस्तो वो था कि 30% स्लेबर्स आपका रिडियूज हो चुका है लेकिन दोस्तो वहाँ पे प्रोब्लम क्या थी जो स्टुडेंट स्पेस कर रहे थे कि वहाँ पे 10 वी का जो स्लेबर्स था रिडियूज वाला वो तो खुल रहा था लेकिन 30% स्लेबर्स जो रिडियूज हुआ था 12th का वहाँ पे लिंक दिया हुआ था लेकिन लिंक नहीं खुल रहा था चात्र उसको लेकर बहुत प्रेशान थे लेकिन एक प्रेशानी यहां पर और खड़ी हो गई है दोस्तों आप यहां पर मैं आपको खुद दिखा दूँगा कि प्रेशानी क्या है आपको पता है कि मैंने यहां पर सर्च बार में यहां पर MP बोर्ट डाला हुआ है और यहाँ पर जो नई वेबसाइट दोस्तों यहाँ पर खुल के आएगी यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के पत्पश्चा दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि अभी एक नई वेबसाइट यहाँ पर आ चुकी है दोस्तों तो आपको यहाँ पर यह होगा दोस्तों कि यहां पे दो कोलम यहां पे कल खुल रहे थे कल तक यहां पे दो कोलम थे उपर की तरफ था दसवी और बारवी का जो रिडियूस लेबस था ब्ल्यूप्रिंट था वो दिया हुआ था लेकिन दोस्तों यहां पे ना तो वेबसाइट को अपडेट कर रहे हैं या उनका बिलकुल भी प्रेशान को प्रेशान करने का मतलब कि उन्होंने जिम्मा उठा रखा है चात्रों को तो मैं बस यहां से बोर्ड वालों से यह रिक्वेस्ट करूंगा कि दसवी और बारवी का पूरा अपडेटिट स्लेबस, र यहां पर कोवीड नाइटीन के चलते दोस्तों यहां पे बिलकुल भी नहीं हो पाई है क्योंकि यहां पर आपको पता है कि यहां पे CBSC board खुद बोल रहा है कि हमें 50% स्लेबस यहां पर कम करना है और यहां पर MP board है कि यहां पर चात्रों को परेशानी में डाली रहा है तब यहां पर आपको comment में डालना है कि reduce labor, reduce labor यहां पर करना है तब ही जाके होगा तब ही यहां पर board की आँके खुलेगी तब यहां पर बोर्ड की आँके खुलेगी तब आशा करता हूँ कि यह video आपको अच्छी लगी होगी और जैसे latest labor आता है